नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel advocate Amit Kumar Gupta में। दोस्तों, इस YouTube channel को जो बनाने का मेन मकसद है वो ये है कि मैं आप लोगों तक जो लेटेस्ट इनकम टैक्स के जजमेंट्स हैं उनका रेशो बहुत ही प्रिसाइज तरीके से आपके सामने ला पाऊँ। जब कभी भी आप मेरे वीडियोस के अपने केसेस में यूज़ करें तो उससे पहले मेरा आपसे आग्रह है कि आप पूरा केस लॉ ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि कई बार हो सकता है कि वीडियो बनाने में कोई फैक्ट्स को लेकर कोई कोई त्रुटि रह जाए, कोई मेरे लॉ को समझने में कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो जाए, तो डायरेक्टली आप इस पर वो करने से पहले आप पूरे केस लॉ को ज़रूर पढ़ें, जिससे आपको पूरी एक अंडरस्टैंडिंग बन पाए। आज जो केस मैं अपने इनकम टैक्स के केसेस की सीरीज़ में जो डिस्कस करूंगा उस केस का नाम है Reliance Industries Limited versus Chief Commissioner of Income Tax and another. ये केस 441 ITR page number 434 पे रिपोर्ट हुआ। मैटर BOMBAY HIGH COURT ने डिसाइड किया और ये केस 23 December 2021 को डिसाइड किया गया। फ्रेंड्स, इस केस में जो पॉइंट था वो ये था कि Assessee ने Vivad Se Vishwas Scheme के अंदर ऑप्ट किया था, जिसको डिपार्टमेंट ने रिजेक्ट कर दिया और Assessee जो है वो उस रिजेक्शन के अगेंस्ट BOMBay HIGH COURT में रिट में गया। जो डिपार्टमेंट ने Assessee की एप्लीकेशन रिजेक्ट की, उसको रिजेक्ट करने का कारण ये था कि Assessee के अगेंस्ट एफआईआर दर्ज की गई थी और उस एफआईआर के अंदर जो Assessee के ऊपर धाराएं लगाई गई थी वो फ्रॉड की लगाई गई थी। इंडियन पीनल कोड के Section 120 बी में एफआईआर दर्ज की गई थी, Section 420 के अंदर दर्ज की गई थी, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 के अंदर दर्ज की गई थी, जिसकी वजह से Assessee की Vivad Se Vishwas तक की जो एप्लीकेशन थी उसको रिजेक्ट कर दिया गया। Vivad Se Vishwas Scheme 2020 जो आई थी उसके अंदर ये कहा गया था कि ये उन पर्सन्स के लिए एप्लीकेबल नहीं है जो कि Section 9 क्लॉज सी के अंदर कवर होते हैं। एक और बात उसमें ये कही गई थी कि ये जो स्कीम है वो खाली उसी पैसे के लिए लाई गई है जो पैसा जो है वो लीगल तरीके से कमाया गया है। जिस Assessee ने कोई पैसा यदि सोशल इकोनॉमिक प्रोविजंस का उल्लंघन करके कमाया है या कोई सोशल इकोनॉमिक अपराध किया है तो वो पर्सन जो है वो इस स्कीम के अंदर नहीं लाई करेगा, जिसकी वजह से Assessee की Vivad Se Vishwas Scheme जो है वो रिजेक्ट कर दी गई। जब Assessee कोर्ट गया तो कोर्ट ने ये कहा कि जो डिपार्टमेंट है उसने खाली ये देखना है कि प्राइमा फेशी जो है वो Assessee इस स्कीम के दायरे में आता है या नहीं आता। Assessee का ये कहना था कि साहब जो मेरे अगेंस्ट एफआईआर दर्ज की गई है वो गलत की गई है, अभी मेरे अगेंस्ट जो चार्जेस लगाए गए हैं वो साबित नहीं हुए हैं। तो कोर्ट ने कहा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का ये काम नहीं है कि ये देखना कि ये चार्जेस आप पे ठीक लगे हैं या नहीं लगे। यदि मोटे तौर पे आप के ऊपर चार्जेस लगे हैं, आपका नाम एफआईआर के अंदर है और आप पे ये मोटे तौर पे at the face prima facie जो है principal commissioner of income tax को ये लगता है कि आप इस स्कीम के अंदर नहीं आते क्योंकि आपने सोशल इकोनॉमिक ऑफेंस किया है, आपने जो पैसा जो है वो लीगली नहीं कमाया, तो आपकी एप्लीकेशन जो है वो Vivad Se Vishwas तक एक्सेप्ट नहीं की जा सकती। तो फ्रेंड्स, इस केस में Assessee हालांकि काफ़ी बड़ा है, RELIANCE INDUSTRIES LTD है, फिर भी उसकी एप्लीकेशन जो है वो एक्सेप्ट नहीं हुई और कोर्ट ने Assessee की रिट जो है वो खारिज कर दी। इसके अंदर एक बात और कोर्ट ने कही कि the Vivad Se Vishwas Act 2020 does not and can not be read as providing a window to regularise tainted money. कहने का तात्पर्य यह है कि ये स्कीम यदि आपको का कोई टैक्स डिस्प्यूट है तो उसके लिए लाई गई है कि आप उस टैक्स डिस्प्यूट से बाहर आ सके और लिटिगेशन कम हो सके। लेकिन यदि कोई टेंटेड मनी आपने कमाया है, यदि आपने किसी गलत साधनों से पैसा कमाया है, तो उस पैसे को रेगुलराइज करने के लिए ये स्कीम नहीं है। एक बात और कोर्ट ने कही कि the pendency of criminal proceedings against the assessee was an admitted position. कहने का मतलब यह है कि इस केस के अंदर इस बात में कोई दोराय नहीं था कि Assessee के अगेंस्ट क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स जो हैं वो पेंडिंग है। तो जो Vivad Se Vishwas Act के अंदर Section 9C के अंदर जो एक्सेप्शन दिया गया है कि यदि उसके अंदर Assessee फॉल करता है, Assessee के ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, तो Assessee को इस स्कीम के अंदर एडमिट नहीं किया जा सकता। तो इस बात में कोई दोराय नहीं था कि Assessee के ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चल रही हैं। तो जो Assessee की स्कीम रिजेक्ट की गई है वो वैलिड है, उसका उस पर कोई क्वेश्चन नहीं है और Assessee की इस रिट पिटीशन को खारिज कर दिया गया। फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूं। केस का नाम है RELIANCE INDUSTRIES LTD versus Chief Commissioner of Income Tax and another. ये केस BOMBAY HIGH COURT ने एक रिट पिटीशन के अंदर डिसाइड किया। Thank you friends.